हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G twenty two Android mobile phone में आप जो है fast torch setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये fast torch setting जो है इनेबल करने के बाद किस तरीके से काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको सिस्टम का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिस्टम पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको सिस्टम के इस पेज में जेस्चर का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जेस्चर के इस ऑप्शन पे आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जेस्चर के इस पेज में सबसे नीचे ये fast torch का ऑप्शन मिल जाता है। fast torch पे आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब ये fast torch का आपके सामने पेज आ जाएगा। तो नीचे की साइड ये fast torch का ऑप्शन आप देख रहे हैं, इसके ठीक सामने एक ये बटन दे रखा है, इसको आपको सेलेक्ट करके इनेबल कर लेना है। तो इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल फ़ोन की सेटिंग जो है इनेबल हो जाती है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन जब भी ऑफ होती है तो आपके मोबाइल फ़ोन को दो बार जो है चॉपिंग मोशन में आपको चॉपिंग, जैसे हम किसी चीज़ को कट करते हैं इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से आपको दो बार जो है करना है इस तरीके से। तो आपका मोबाइल फ़ोन की जो टॉर्च होती है ये आपकी ऑन हो जाती है, ठीक है। आप देख सकते हैं, आपको थोड़ा झटके से करना है, ठीक है, ये नहीं कि धीरे धीरे करेंगे, झटके से करना है। तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो टॉर्च होती है वो आपकी इनेबल हो जाती है, यानी कि ऑन हो जाती है, ठीक है। अब इसी उसी मोशन में आपको जो है दोबारा से करना है इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं हमारे मोबाइल फ़ोन की जो टॉर्च है वो हमारी ऑफ हो जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो fast torch setting है इनेबल करने के बाद आप इसे इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी आपके मोबाइल फ़ोन में बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको जो है सेटिंग पेज ओपन कर लेना है और सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है, इसे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है fast torch. Fast torch आपको यहाँ पर जो है टाइप कर देना है इस तरीके से, ठीक है। तो नीचे ये fast torch का ऑप्शन जब शो हो जाएगा इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपके मोबाइल फ़ोन की आपका मोबाइल फ़ोन जो है शॉर्टकट तरीके से सेटिंग में आपको लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को इस तरीके से हाईलाइट करता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका मैंने आपको बता दिया आपके मोबाइल फ़ोन में ढूंढने का।